महाराष्ट्र कॉंग्रेस अद्यक्ष नाना पटोले ने यूपी के सीम योगी आधितनात को लेकर एक विवादित बयान दिया पटोले ने कहा सीता जी का हरन करने रावन जब आये तब भी भगवा कपड़ा पहन के आये थे अपने विवादित बयानों को लेकर सुर्खियों में रहने वाले महारास्ट्र कॉंग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले फिर चर्चा में इस बार नाना पटोले ने उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधितनात को लेकर विवादित बयान दिया जिस पर सियासी संग्राम मचा हुआ है महाराष्ट्र कॉंग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने यूपी के सीम योगी आधितनात को लेकर एक विवादित बयान दिया पटोले ने कहा सीता जी का हरन करने रावन जब आय थे तब भी भगवा कपड़ा पहन के आय थे अपने विवादित बयानों को लेकर सुर्खियों में रहने वाले महाराष्ट्र कॉंग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले फिर चर्चा में इस बार नाना पटोलिन उच्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आधितनात को लेकर विवादित बयान दिया जिसidas सियासी संग् मचा हुआ है महाराष्ट्र कॉंग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने यूपी के सीम योगी आधितनात को लेकर एक विवादित बयान दिया पटोले ने कहा सीता जी का हरन करने रावन जब आए थे तब भी भगवा कपड़ा पहन के आए थे अपने विवादित बयानों को ल लेकर विवादित बयान दिया जिस पर सियासी संग्राम मचा हुआ है